नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं क्लोनाज एम डी 0.25 टैबलेट के बारे में। इस टैबलेट के फ़ायदे, नुकसान, इस्तेमाल करने का तरीका और कितने दिनों तक इसको इस्तेमाल किया जाता है, इन सभी बातों को इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले कर दीजिए सब्सक्राइब, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों, क्लोनाज एम डी 0.25 tablet आती है कीवी लैब्स लिमिटेड कंपनी की और इसका एम आर पी बीस रुपये अड़तालीस पैसे है दस गोलियों का। और इसमें जो सॉल्ट है वो है clonazepam mouth dissolving tablet 0.25 M G और इस कलर की आपको मिल जाती है, लाइट ऑरेंज कलर है शायद इसका थोड़ा सा। और दोस्तों ये एन आर एक्स है, यानी कि ये बिना पर्चे के आपको नहीं मिलेगी कहीं भी और आपको डॉक्टर को ही दिखाना पड़ेगा। जब आपको प्रॉब्लम होगी तभी वो आपको प्रिस्क्राइब करेंगे, लिख के देंगे, तभी आपको ये मिल सकती है। ठीक है, तो चलिए बात कर लेते हैं इसके यूजेस की, किस काम में इस्तेमाल की जाती है। दोस्तों इसका उपयोग चिंता, घबराहट, बेचैनी, नींद ना आना, मिर्गी के दौरे या डिप्रेशन, डर, शराब छुड़ाने में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है और एंजाइटी की प्रॉब्लम और सिर में हल्का हल्का दर्द बना रहना, सिर भारी भारी लगना, नींद ना आना और बेचैनी सी महसूस होना, उस कंडीशन में इस टैबलेट को पेशेंट को दिया जाता है। और भी बहुत सारी दवाइयाँ दी जाती हैं और उसका कोर्स होता है तो लगातार इसको दिया भी जा सकता है और जितने दिन डॉक्टर बोले उतने दिन ही आपको इसको लेना चाहिए। और इसकी डोज़ की बात करें तो जैसी पेशेंट की कंडीशन होती है उसी प्रकार से इसको दिया जाता है। हो सकता है इसे एसओएस यानी कि ज़रूरत पड़ने पर भी दे सकते हैं, या फिर आधी आधी गोली सुबह शाम या एक एक गोली सुबह शाम इसको लगातार देने को बोलते हैं। वैसे नॉर्मली इसे रेगुलर देने को बोलते हैं, 10-20 दिन या 15 दिन या 5 दिन ऐसे बताते हैं, या फिर हो सकता है 2-3 महीने भी बताएं। वो पेशेंट की कंडीशन के ऊपर डिपेंड रहता है कि उसको कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम है और कितनी इसको इसको ज़रूरत है इसकी। ठीक है, तो जैसे आपके डॉक्टर बताएं उसी प्रकार से इसको लेना चाहिए। इसकी साइड इफ़ेक्ट की बात करें, नुकसान की बात करें तो इसको लेने से चक्कर, निराशा, थकावट महसूस होना, कब्ज़ बनना, सिर में दर्द होना, नींद बहुत ज़्यादा आना, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो आज के लिए बस दोस्तों इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। धन्यवाद।